तो hello guys, welcome back to my channel. आज हम फिर से खेलने वाले streme life simulator. तो जैसा कि आपने मेरे पुराने वीडियो में देखा था कि भाई मैं अपने लिए लेके आया था एक ब्रांड न्यू कार जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया थी और आज भी हमें काफ़ी ज़्यादा काम करना है। जैसे कि भाई आज मैंने यहाँ पर एक नया पेट लेके आना है। तो सबसे पहले भाई हम यहाँ पर फ्रेश हो जाते हैं, उसके बाद भाई मेरे जो कपड़े वो भी काफ़ी ज़्यादा गंदे हो गए, तो क्यों ना भाई यहाँ पर मैं जो नए कपड़े पहन लेता हूँ और अपने जितने पुराने कपड़े उनको भाई यहाँ पर मैं धोने के लिए रख देता हूँ। बाकी यहाँ पर मैं क्या सोच रहा हूँ, यहाँ मैं सोच रहा हूँ क्यों ना भाई यहाँ पर मैं दो तीन जोड़ी ले लूँ कपड़ों की, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर बस दो ही जोड़ी पड़े हैं जो कि यार काफ़ी ज़्यादा कम है। तो चलो भाई कोई बात नहीं, वो हम बाद में ले लेंगे। तो अभी तो फिलहाल मैंने जो कपड़े धोने के लिए रख दिए, अब भाई जितना इनको धोने में टाइम लगता है उतना भाई यहाँ पर हम कुछ खा पी लेते हैं। तो फ्रिज में देखते हैं हमारे लिए क्या है खाने को। तो चलो भाई यहाँ पर दो डिश रखी हुई है, तो इनमें से एक को मैं खा लेता हूँ और एक को बचा लेता हूँ शाम के लिए। बाकी भाई यहाँ पर जो मेरी बिल्लियाँ हैं उनको भी काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही है और मेरे ख्याल से उनका खाना नहीं पड़ा मेरे पास। तो चलो कोई बात नहीं भाई, यहाँ पर हम जाते हैं अपनी वेबसाइट पे और भाई कुछ यार बिल्लियों के लिए भी खाना ऑर्डर कर लेते हैं। हालांकि भाई यहाँ पर मैं कुछ ज़्यादा कैट फूड ऑर्डर नहीं करने वाला हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर पाँच से छः फूड ऑर्डर करूँगा। उसके बाद भाई यहाँ पर हम जाने वाले हैं अपने क्रिप्टो करेंसी की वेबसाइट पे, ताकि भाई यार वहाँ से हम कुछ पैसे वगैरह ले सके, क्योंकि आज हमें यार काफ़ी ज़्यादा पैसे खर्च करने हैं। तो भाई देख लेते हैं हमारे यार एक दो दिन में कितने भाई यहाँ पर पैसे बन चुके हैं माइनिंग करके, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर मैं यार एक दो दिन से भाई माइनिंग की वेबसाइट नहीं खोली है क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा बिजी चल रहा था। तो भाई यहाँ पर यार कम से कम भाई मेरे एक बिटकॉइन होने वाले थे, पर चलो कोई बात नहीं, हमको पैसे की लोड थी और भाई यहाँ पर कम से कम हमने भाई छः हज़ार डॉलर कमा लिए बिटकॉइन से। अब भाई यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ मेरा इलेक्ट्रिसिटी का बिल कितना ज़्यादा आने लग गया है जब से भाई मैं ये नया पीसी लेके आया हूँ। मतलब भाई एक हज़ार डॉलर से भी ज़्यादा अब मेरा बिल आने लग गया। जब मैंने शुरू शुरू में भाई यार अपना जो माइनिंग या फिर अपना पीसी स्टार्ट करा था तब भाई मेरे जो बिल आता था वो तीन सौ डॉलर दो सौ डॉलर कुछ आता था। और भाई यहाँ पर भाई हमारा कैट फूड भी आ चुका है, तो फटाफट यहाँ से भाई कैट फूड हम चखते हैं और भाई अपनी यार जो भूखी कैट है भाई उनको देते हैं, क्योंकि उनको काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही है। हालांकि भाई मैंने तो खाना खा लिया था, मेरी भूख शांत हो गई है, लेकिन भाई जो मेरी बिल्ली है वो आगे पीछे घूमी जा रही है। तो भाई यहाँ पर मैं देख लेता हूँ मेरी, हाँ ये रही एक बिल्ली, तो इसको भाई यहाँ पर मैं कैट फूड देता हूँ। लो भाई यहाँ पर मैं कैट फूड निकाल ही रहा था कि इतने में भाई ये भाग गई। यार बिल्लियों का यही पंगा भाई, ये काफ़ी ज़्यादा भागती है। अब यहाँ पर भाई मेरे को काली बिल्ली दिख गई है, तो भाई क्यों ना भाई इसको यहाँ पर मैं खिला देता हूँ, ठीक है। इसको यहाँ पर मैंने खिला दिया है। बाकी भाई मैं यहाँ पर अपनी दूसरी बिल्ली को देखता हूँ वो कहाँ चलेगी। यार एक तो हमारी बिल्लियाँ ना काफ़ी जल्दी गायब होती है, कभी इधर कभी उधर। तभी मैं सोच रहा था यहाँ पर भाई मैं एक पेट लेके आऊँगा, डॉग पेट होगा, तो देखते भाई डॉग पेट हमारा कितना ज़्यादा वफादार होने वाला है। फिलहाल भाई यहाँ पर मेरे को यार मेरी बिल्ली नहीं दिख रही, तो ये रही मेरी बिल्ली, तो उसको भी मैं यहाँ पर से खिला देता हूँ, ठीक है भाई। यहाँ पर मैंने दोनों बिल्लियों को खाना खिला दिया है। अब भाई बाकी का जितना भी मेरा जो खाना बचा है उनको भाई यहाँ पर मैं रख देता हूँ। उसके बाद भाई यहाँ पर मैं जाने वाला हूँ नीचे की तरफ। और हाँ भाई आपको जैसा पता होगा कि भाई यहाँ पर मैं एक नई गाड़ी लेके आया था जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक थी। तो फटाफट से लेके चलता हूँ मैं आपको नीचे की तरफ और आपको दिखाता हूँ भाई जो मेरी नई गाड़ी है वो कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है। हालांकि यार अगर मेरी गाड़ी को आप रात को देख लोगे ना तो इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त नहीं लगती है, लेकिन जैसे आप उसको सुबह देखोगे ना तो भाई वो इतनी ज़्यादा चमक रही होती है, इतनी ज़्यादा चमक रही होती है कि यार आप उसको ना शीशे की तरह यूज़ कर सकते हो अपने बाल संवारने के लिए, अब कुछ भी करने के लिए, मतलब भाई इतना शाइन करती है। तो चलो भाई यहाँ पर हम नीचे की तरफ आ चुके हैं और भैया मैं आपको दिखाता हूँ जो मेरी गाड़ी है कितनी ज़्यादा शाइन करती है। तो भाई ये रही मेरी रेड रंग की गाड़ी जो कि काफ़ी ज़्यादा चमक रही है। और भाई दोनों में आप डिफरेंट देख लो भाई, एक ऐसा लग रहा है जिसमें जंग पड़ा हुआ है, दूसरा देखो भाई कितनी ज़्यादा चमक रही है भाई, ज़बरदस्त लग रही है भाई। मेरे को अब जाके लग रहा है कि मैंने इस गाड़ी पे इतना पैसा खर्च करा है तो भाई मैंने सही करा है, क्योंकि यार ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा सुंदर है भाई और साथ में इसका इंटीरियर देखो अंदर भाई कितना ज़्यादा खतरनाक है। तो चलो भाई यहाँ पर तारीफ तो काफ़ी ज़्यादा हो गई है, अब चलो भाई थोड़ा काम धाम कर लेते हैं। यहाँ पर भाई सबसे पहले यहाँ पर मैं दो लोकेशन मार्क करने वाला हूँ, एक मार्क करने वाला हूँ पेट शॉप की और दूसरी यहाँ पर मैं मार्क करने वाला हूँ अपने हैकर भाई की, क्योंकि यार हमको आज यार थोड़े माइनर वगैरह भी लेके आने हैं। और भाई यहाँ पर भाई जो हमारा हैकर भाई उसने मुझे स्पेशली कहा था कि भाई आज मैं उसके पास काफ़ी ज़्यादा यहाँ माइनर डिवाइस पड़े, तो जितना चाहे वो उतना यहाँ पर ले सकता है। तो फिलहाल अभी तो मैं इतने ज़्यादा माइनिंग डिवाइस नहीं लेने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर मेरे को लगता है ना कि जो हमारे यहाँ पर डोगी के प्राइस है ना काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो भाई यहाँ पर मैं थोड़े पैसे बचा के चलूँगा कि वैसे भी यार मेरे को माइनर की इतनी अभी लोड नहीं है, वैसे भी मेरे जो रूम में आधे से ज़्यादा माइनर ही माइनर भरे हुए हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो फटाफट से भाई हम चलने वाले अपने हैकर भाई के पास और देखते हैं भाई वो हमें यहाँ पर कितने माइनर देता है, और उसके बाद फिर जाएंगे हम यहाँ पर पेट शॉप की तरफ और देखेंगे भाई कि वहाँ पर हमें किस किस टाइप के डॉग मिलते हैं। हालांकि मैंने पहले सोच लिया कि मुझे किस किस टाइप के यहाँ पर डॉग लेने हैं, लेकिन यहाँ पर दिक्कत पता क्या है, यहाँ पर दिक्कत ये आ रही है कि भाई यार मैं उनके नाम क्या रखूँगा, क्योंकि भाई यहाँ पर मैं कम से कम 2 से 3 डॉग लेने वाला हूँ और भाई मेरे को उनके नाम तक नहीं याद है कि मैं क्या रखूँ, ठीक है। तो मेरे को अभी कोई यहाँ पर अच्छा नाम नहीं पता है, लेकिन बाकी हम जाके देखते हैं हम क्या नाम उनका रख सकते हैं। तो भाई बातों ही बातों में हम यहाँ पहुंच चुके हैं अपने हैकर भाई के पास और देखते हैं भाई यहाँ पर हमें हैकर भाई कितने माइनर देने वाला है, ठीक है। तो फटाफट यहाँ से हम खरीदना शुरू करते हैं। मैं सोच रहा हूँ पहले सबका सब यहाँ पर मैं ऑर्डर कर लेता हूँ, उसके बाद भाई इन सब माइनर को यहाँ पर मैं चखने वाला हूँ। तो फटाफट भाई यहाँ पर मेरे ख्याल से मेरा जितना भी पैसा था वो सब खत्म हो चुका है, लेकिन भाई यहाँ पर अभी भी जो हमारा हैकर है वो मुझे कह रहा है कि यहाँ पर तू और माइनर ले सकता है। तो चलो कोई बात नहीं, वो हम बाद में ले लेंगे, लेकिन फिलहाल अभी मेरे पास इतना कैश नहीं है। तो यहाँ पर भाई जितना भी माइनर डिवाइस है उन सबको मैं यहाँ पर चख लेता हूँ और शायद से हो सकता है यहाँ पर मैं और माइनिंग डिवाइस लूँ। अभी मेरा मन तो काफ़ी ज़्यादा कर रहा है कि अगर मैं आ ही गया हूँ तो यहाँ से मैं ले लेता हूँ, लेकिन भाई यहाँ पर यार मेरा एक माइनर हैकर के भाई के पास पड़ गया, लेकिन वहाँ मैं ले नहीं पा रहा हूँ और मेरे ख्याल से मैं ले भी नहीं पाऊंगा, क्योंकि हैकर यार मुझे वहाँ से देगा नहीं कि जो हमारा हैकर काफ़ी ज़्यादा अकड़ू है या हमसे ज़्यादा खास बात नहीं करता है, बस पैसों के लिए ही बात करता है। तो मेरे ख्याल से मैं वो नहीं ले पाऊंगा। तो चलो कोई बात नहीं यार, ये हमने हैकर को दान में दे दिया, भाई तू ही रख, ठीक है। ज़्यादा महंगा भी नहीं था, 750 डॉलर का था। अब मेरे लिए 750 डॉलर कोई भी बड़ी बात नहीं है।
तू ही रख ले भाई, कोई बात नहीं। अब हम यहाँ पर जाने वाले हैं अपने पेट शॉप की तरफ, क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका हूँ। जाते हैं अपने पेट शॉप की तरफ और देखते हैं भाई वहाँ पर किस किस टाइप के पेट है। और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, मेरे को यहाँ पर सबसे ज़्यादा टेंशन लग रही है कि भाई उन सबका मैं नाम क्या रखूँगा, क्योंकि जैसे ही मैं उन डॉग को लूँगा ना तो भाई मेरे को उनके नाम तुरंत देने पड़ेंगे, नहीं तो भाई वो जो डॉग है मेरा कहना नहीं मानेंगे। तो भाई यहाँ पर देखते हैं मैं उन्हें क्या नाम देता हूँ। यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ कि जो उनके मैं नाम दूंगा ना वो उनके रंग रूप को देख के दूंगा, ठीक है। जैसे कि अगर कोई ब्लैक होगा तो उसको ब्लैक ही दे दूंगा। ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया नाम भी है, ठीक है, और यार उन पर शूट भी करेगा। बाकी हम जाके ही देखते हैं कि हम उनका नाम क्या देने वाले हैं। लेकिन अगर आप अभी तक मेरी वीडियो देख रहे हो तो मतलब आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो यार लाइक करने से घबरा क्यों रहे हो भाई, फटाफट से यहाँ पर लाइक कर दो, नहीं तो भाई मैं आपको यहाँ पर अपना पपी नहीं दिखाने वाला हूँ, ठीक है ना। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। बाकी हम फटाफट चलते हैं अपने पेट शॉप की तरफ। तो गाइस फाइनली यहाँ पर हम पहुंच चुके हैं पेट शॉप की तरफ और यहाँ पर सबसे पहले मैं लेने वाला हूँ डेलमेशन डॉग को। तो यहाँ पर भाई इसका मैं नाम लिख देता हूँ। यहाँ पर भाई मेरे को नाम जो पसंद आया वो नाम होने वाला है इसका वाइटी, जो कि इसकी पर्सनालिटी में काफ़ी ज़्यादा सूट हो रहा है, क्योंकि इसका जो रंग है वो वाइट रंग का है। तो यहाँ पर भाई इसका मैंने नाम वाइटी रख लिया है। लेकिन भाई यहाँ पर ये दिक्कत आ चुकी है, यहाँ पर जितने भी पेट्स हैं उनको भाई आप यार कैश पे खरीद सकते हो और मेरे पास अभी कैश खत्म हो चुका है, क्योंकि सारा का सारा कैश भाई मैंने माइनिंग पे लगा दिया था। तो चलो कोई बात नहीं, सामने एक एटीएम है, मैं वहां जाता हूं और जितना भी कैश मुझे चाहिए उतना कैश मैं निकाल के लेके आया था। लगभग लगभग मेरे ख्याल से यहाँ पर मुझे बारह हजार डॉलर लगने वाला है, क्योंकि यहाँ पर मैं एक दो डॉग और लेने वाला हूँ और उनका प्राइस मेरे ख्याल से थोड़ा ज़्यादा है। साथ ही साथ भाई यहाँ पर मैं कुछ खाने पीने का सामान भी लेके चल जाऊंगा, तो भाई उसमें कम से कम भाई मेरे को यार बारह हजार डॉलर तक कैश चाहिए। तो कोई बात नहीं, हम यहाँ से करवा के लेके आते हैं और भाई यहाँ पर हम यार इन डॉग को खरीद लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने जितने पैसे मुझे चाहिए थे वो सब तो मैंने यहाँ पर कैश करवा लिया है। और भाई साथ ही में हमारे हैकर भाई की दुकान थी, तो मैंने सोचा क्यों ना भाई यहाँ पर मैं दोबारा से कोशिश कर लूँ, क्योंकि जैसा कि आपको पता होगा कि यहाँ पर मैं कुछ माइनर वगैरह जब खरीद रहा था तो भाई मेरा एक माइनर यार हैकर के पास जाके अटक गया है, अब भाई वहां से वो निकल नहीं रहा है। पर चलो कोई बात नहीं भाई, यहाँ से मैं दो तीन माइनर हो ले लेता हूँ, क्योंकि भाई यहाँ पर मेरे पास काफी ज्यादा कैश मैंने निकलवा लिया है। हालांकि यहाँ पर मुझे बारह हजार डॉलर चाहिए था, लेकिन भाई यहाँ पर मैंने कम से कम पंद्रह से बीस हजार डॉलर तक अपने पास कैश रख लिया है, तभी भाई यहाँ पर मैं माइनर ले रहा हूँ, ठीक है। बाकी भैया यहाँ पर मेरा जो माइनर का सामान सारा का सारा फुल हो चुका है। तो जैसे कि भाई ये मेरी गाड़ी की डिक्की में मैं जितना भी माइनर का सामान है उनको रख लेता हूँ, बाकी का जितना मैंने खरीदा है माइनर उनको भाई मैं ले लेता हूँ। और इसके बाद भाई यहाँ पर मैं जाने वाला दोबारा से पेट शॉप की तरफ, क्योंकि अब यार यहाँ पर रात भी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। तो फटाफट से भाई यहाँ पर मैं जितना भी काम है वो ख़त्म कर देता हूँ, नहीं तो भाई ये मैं पूरे दिन भाई यहीं भटकता रहूँगा, कभी माइनिंग लेने के लिए चल जाऊँगा तो कभी भाई यहाँ पर पेट शॉप पर भटक जाऊँगा। तो फटाफट से काम खत्म करते हैं, क्योंकि अब मेरे को काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही है और भाई मुझे घर जाना पड़ेगा। तो मैं चाहता हूँ भाई कि इन सब काम को मैं फटाफट से ख़त्म करूँ, बाकी यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर मैं दो तीन माइनर हो ले लेता हूँ, क्योंकि यार आज मेरे हैकर भाई का मूड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो भैया यार ये दिल खोल के हमको माइनर दे रहा है, तो क्यों ना मैं भी यार दिल खोल के माइनर को लूँ। तो भाई यहाँ पर मैंने यार दो तीन माइनर ले लिए, लेकिन भाई यहाँ पर मैं ज़्यादा लालची नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि लालच बुरी भला है। तो भाई यहाँ पर मैंने भाई जितने माइनर लेने थे वो मैंने ले लिए। अब हम यहाँ पर जाने वाले अपने पेट शॉप की तरफ, क्योंकि यार अब हमको भाई यहाँ पर मेन काम जो हमारा था पेट को लेने का वो ख़त्म करना है, ठीक है। बाकी भाई यहाँ पर मैं देखता हूँ मेरे पास अभी काफ़ी ज़्यादा कम कैश पड़ा है भाई। अब मेरे को दोबारा एटीएम जाना पड़ेगा और भाई पैसे को कैश पे करवाना पड़ेगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर थोड़ी सी लालची कर ली और जितना भी मेरे पास पैसा पड़ा था भाई उनको भाई मैंने यहाँ पर भाई उनसे ले लिया माइनिंग। मतलब लालची यही होता है, मैं काम क्या करने गया था और क्या करके आ रहा हूँ। पर चलो कोई बात नहीं यार, अब हम यहाँ पर जा रहे हैं पेट शॉप की तरफ सीधा सीधा और वहाँ से पेट लेके आते हैं। तो गाइस फाइनली हम पहुंच गए पेट शॉप की तरफ और ये रहा हमारा वाईटी। तो फटाफट से इसको भाई यहाँ से हम खरीद लेते हैं। छब्बीस सौ इसका प्राइस है, तो भाई यहाँ पर हम इसे बाय कर लेते हैं। और फाइनली हमने यहाँ पर इसे बाय कर लिया है। और भाई इससे यहाँ पर मैं काफ़ी चीज़ करवा सकता हूँ। तो फटाफट से सबसे पहले तो इसको भाई मैं कार पे एंटर करवा देता हूँ। अब जाके भाई ये मेरी कार पे बैठ जाएगा। बाकी यहाँ पर मैं एक दो डॉग और लेने वाला हूँ, तो देखते हैं भाई यहाँ पर हम कौन कौन से डॉग लेते हैं। बाकी यहाँ पर मैं जो दूसरा डॉग लेने वाला हूँ वो काफ़ी ज़्यादा फेमस डॉग है भाई, उसकी ब्रीड ना काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव होती है, उसका नाम है बुल डॉग। तो भाई यहाँ पर मैं बुल डॉग ब्रीड का डॉग लेने वाला हूँ और भाई ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होते हैं, तो इसका यहाँ पर मैं नाम लेने वाला हूँ रोनी, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहेगा इसके लिए, ठीक है। बाकी ये जो डॉग होता है ना ये काफ़ी ज़्यादा यार सिक्योरिटी के लिए यूज़ होते हैं। और भाई यहाँ पर मेरे को सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा लोड है मेरे घर पे, कि मेरे घर पे ना लाखों का सामान पड़ा हुआ है, तो मैं चाहता नहीं यार मेरे घर में चोरी वगैरह हो जाए, तभी भाई यहाँ पर मैंने बुलडॉग लिया था और भाई ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक लग रहा है। बाकी भाई यहाँ पर मैं एक और एक डॉग लेने वाला हूँ जिसका नाम होता है रोड वाइलर, तो फटाफट से हम उसको भी खरीद लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं रोड वाइलर को खरीदने वाला हूँ, लेकिन खरीदने से पहले भाई यहाँ पर मुझे कुछ नाम देना पड़ेगा। तो भाई यहाँ पर मैं जो नाम इसे देने वाला हूँ वो है ब्लैक ही, जो कि इस पर काफ़ी ज़्यादा सूट करता है, क्योंकि इसका जो रंग है वो काफ़ी ज़्यादा ब्लैक पे मिक्स लगता है। तो यहाँ पर मैंने इसका नाम दे दिया ब्लैक की, जो काफ़ी ज़्यादा इस पर सूट कर रहा है। तो भाई यहाँ पर हमने टोटल तीन तरह के डॉग ले लिए। बाकी यार अब यार इनके लिए मैं खाने पीने का भी सामान ले लेता हूँ, और यार खाने पीने का सामान इन्हीं की दुकान से मिल जाएगा पेट शॉप से। तो भाई यहाँ से मैं खाने पीने का सामान भी ले लेता हूँ, साथ ही साथ भाई यहाँ पर मैं सिरन भी ले लेता हूँ, क्योंकि यार सिरन अगर मैं नहीं लूंगा तो भाई तो भाई जो मेरे पेट्स है वो काफ़ी जल्दी बीमार पड़ जाएंगे। तो भाई यहाँ पर मुझे सिरन भी लेना पड़ेगा, साथ ही साथ भाई यहाँ पर मुझे खाने का सामान भी लेना पड़ेगा। तो चलो कोई बात नहीं भाई, सब सामान लेके भाई अब मैं जाने वाला हूँ अपने घर की तरफ और देखने वाला हूँ भाई यहाँ पर मेरी किटीज का क्या रिएक्शन रहेगा इन डॉग को देखने के बाद। तो गाइस फाइनली भाई यहाँ पर मैं घर पे आ चुका हूँ और भाई यार यहाँ पर भाई इन सबको मैंने सोने का ऑर्डर दे दिया है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ये थक चुके थे। और भाई सीधा के सीधा ये जाके भाई माइनिंग रूम में चले गए। हालांकि भाई माइनिंग रूम में मुझे थोड़ा काम था, क्योंकि यार जितने भी माइनर लेके आया था अभी उनको यहाँ पर मैंने लगाना है। लेकिन भाई जो मेरा माइनिंग रूम है वो अभी से ही पूरा भर चुका है। ऊपर से भाई यहाँ पर मेरे जितने भी पेट थे वो यहाँ पर सो चुके हैं और यहाँ पर मेरे को काम करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आने वाली है। ऊपर से भाई यार जब से मेरे डॉग यहाँ पर आए भाई यहाँ पर मुझे कहीं भी मेरे कैट्स नहीं दिख रहे, पता नहीं भाई उनको शायद से पता लग गया है कि इस रूम में भाई अब डॉग रहने शुरू हो गए और भाई उन्हें यार यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा होगा शायद से।
लेकिन भाई ये जो डॉग और कैट मैं लेके आऊँ ये एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली है, क्योंकि जब भी मैंने इनको खरीदा था तो वो कह रहे थे कि भाई ये जो डॉग है या फिर कैट है ना एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली है। चलो कोई बात नहीं, वो तो अब बाद में ही पता लगेगा। लेकिन भाई यहाँ पर जो मैं माइनिंग वगैरह लेके आया हूँ भाई उसके वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हीट बढ़ चुकी है। साथ साथ भाई यहाँ पर जो मेरे पेट्स वो सो रहे हैं, तो भाई यहाँ पर मुझे टेम्परेचर थोड़ा और बढ़ाना पड़ेगा। बाकी भाई यहाँ पर दो तीन यार बचे हुए मेरे माइनर, तो उनको भी यहाँ पर मैं लगाता हूँ। और भाई इसके बाद ना मेरी जो भाई यहाँ पर माइनिंग है ना काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है, मतलब उसकी स्पीड ना काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होने वाली है। तो फटाफट से इनको भाई यहाँ पर हम लगा देते हैं। तो फटाफट से भाई यहाँ पर मैंने डॉग फूड को ऑर्डर कर लिया है, तो फटाफट से उनको मैं यहाँ पर मंगा लेता हूँ। और भाई यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि जो मेरी माइनिंग स्पीड है ना वो कितनी तेज़ी से हो रही है। मतलब भाई यहाँ पर हमारे ना कुछ ही मिनटों में भाई यहाँ पर मेरा जो है 1 बिटकॉइन बन चुका है, जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। तो मतलब देख लो भाई अभी प्राइस कितना चल रहा है, 3000 कुछ चल रहा है, और यहाँ पर हमारे पास बिटकॉइन एक बन चुका है। ये पहली बार ही हुआ है कि जो मेरा बिटकॉइन एक कंप्लीट हो गया है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं यार, मेरे ख्याल से आज के लिए इतना काफ़ी होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो यार लाइक जरूर कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और जो मेरी वीडियो को पहली बारी देख रहे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलना। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।